तो हेलो बच्चों, आप लोगों का स्वागत है mzclasses में फिर से और आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बेहतर होंगे। क्लास एट, नाइन, टेन वाले, क्योंकि आप लोगों को तो एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है, लेकिन कुछ लोगों का क्लास एलेवेंथ वालों का एग्ज़ाम बाकी है जो कि क्ला सत्रह तारीख से स्टार्ट होने वाला है। तो उन सभी बच्चों के लिए काफ़ी टेंशन भरा ये डेट होगा, क्योंकि उन्हें एग्ज़ाम देना है, वो भी अलग-अलग पेपर देना है, एक साथ दो पेपर देना है और सभी सब्जेक्ट क्या होते हैं डिफरेंट डिफरेंट और थोड़े अपने लेवल के होते हैं, है कि नहीं गाइस। तो इस छोटे से टाइम में मैं आप लोगों के लिए कुछ सेवा करना चाहता हूँ, कुछ वीडियोज़ लेके आया हूँ। तो प्लीज़ गाइस, आप नए हैं तो वीडियोज़ को ज़रूर से ज़रूर लाइक करके जाइएगा और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। तो ये जो मेरा वीडियो है स्पेशली फॉर CLASS 11th के साइंस ब्रांच वाले बच्चों के लिए, जिन जिन लोगों ने मैथ्स ले रखा है, ठीक है सर। तो स्पेशली क्या होता है, उसमें एक ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, दो तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो उन्हीं में से एक क्वेश्चन इस प्रकार के हैं, जो क्वेश्चन क्या है कि आपके पास एक क्वेश्चन दे दिया और उसे निकालने बोल रहा है कि इनका मान क्या होगा, है कि नहीं सर। तो कैसे इन क्वेश्चन को निकालेंगे, कैसे क्या करेंगे। लेकिन सर एक्चुअली हमें तो पढ़ाया गया क्लास टेंथ में तीस डिग्री, साठ डिग्री और पैंतालीस डिग्री, नब्बे डिग्री का मान, लेकिन हमारे जो क्वेश्चन होंगे क्लास एलेवेंथ के बच्चों के लिए, तो इस क्वेश्चन में क्या होगा, ना तो आपके पास नाइन्टी डिग्री, ना तो थर्टी डिग्री, ना तो सिक्सटी डिग्री रहेगा। यहाँ पे क्या होगा, उटपटांग डिग्री दे दे, पंद्रह डिग्री, बीस डिग्री, अस्सी डिग्री। तो इन क्वेश्चनों को कैसे हमें हल करना है, इनका डिग्री तो याद रख नहीं सकते हो, है कि नहीं। तो चलिए इन क्वेश्चन को कैसे बनाना ध्यान से देखें। ध्यान से आप देखें कि यहाँ पे क्या बोल रहा है, साइन तीस डिग्री गुना चिन्ह यहाँ पे छिपा हुआ, कोस पंद्रह डिग्री प्लस कोस तीस डिग्री गुना साइन पंद्रह डिग्री। अब इसे हमें मान ज्ञात करना है। चलिए हम लोग साइन तीस डिग्री का मान तो जानते हैं, लेकिन कोस पंद्रह डिग्री का मान तो नहीं जानते हैं सर। फिर उसी प्रकार साइन पंद्रह डिग्री का मान नहीं जानते। तो इन क्वेश्चन को हल करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक फॉर्मूला का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो फॉर्मूला इस प्रकार है। सबसे पहले आप फॉर्मूला को देख लें। यह फॉर्मूला होता है कि साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. ये थोड़ा सा लंबा सा फॉर्मूला, इसे ज़रूर से ज़रूर याद रखना है क्योंकि इन्हीं की मदद से बने। अब ज़रा यहाँ पे ध्यान से देखें, यहाँ पे क्या है, ये तीस डिग्री है, ये पंद्रह डिग्री है, फिर वही डिग्री रिपीट हो रहा है। मतलब फर्स्ट में अगर आप इसको ए समझ ले और इसको बी समझ ले तो साइन ए कोस बी, फिर देखें कोस ए और साइन बी, मतलब क्या होगा, इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग आपके पास बैठ रहा है। ध्यान से देखें तो sine A cos B plus cos A sine B, मतलब हमें क्वेश्चन में क्या दे दिया, इधर का वैल्यू दे दिया और हम लोग क्या करेंगे, इसका यूज करके हम लोग फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे मेरे पास क्या होगा, साइन तीस डिग्री कोस पंद्रह डिग्री कोस तीस डिग्री साइन पंद्रह डिग्री। तो फॉर्मूला के अकॉर्डिंग क्या लिखेंगे हम लोग, डायरेक्ट साइन ब्रैकेट में आपके पास तीस डिग्री प्लस पंद्रह डिग्री, ठीक है। फिर उसके बाद अब अंदर जोड़ दें एंगल को, तीस पंद्रह कितना हो जाएगा सर आपके पास पैंतालीस, ठीक है। तीस पंद्रह आपके पास पैंतालीस हो गया, और आपको पता है साइन पैंतालीस डिग्री का मान कितना होता है, एक बटा रूट टू, ये रहा आपका आंसर, ठीक है। तो इन क्वेश्चन को इस प्रकार से हल करना है। तो आपको ये फॉर्मूला को याद रखना पड़ेगा कि ये फॉर्मूला क्या होता है। बहुत आसान तरीका है कि साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होगा, sine A cos B plus cos A sine B होगा, ठीक है सर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेम वैसी उसी प्रकार का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, कोस पंद्रह पैंतालीस डिग्री गुना कोस पंद्रह डिग्री माइनस साइन पैंतालीस डिग्री गुना साइन पंद्रह डिग्री, इसका मान ज्ञात करना। तो इसमें भी देखिए, इसमें भी फॉर्मूला यूज होता है। फॉर्मूला क्या यूज होता है सर, कोस का फॉर्मूला होता है। तो cos A plus B is equal to cos A cos B, यहाँ पे प्लस तो उसका जस्ट उल्टा फॉर्मूला हो जाता है साइन ए साइन बी, इसी फॉर्मूला का यूज करने वाला। देखिए ध्यान से, तो कोस पंद्रह डिग्री माइनस साइन पैंतालीस डिग्री इंटू साइन पंद्रह डिग्री, ठीक है। चलिए, तो कोस ए कोस बी है, साइन ए साइन बी है, मतलब यहाँ पे देखिए तो ए के जगह में कितना है पैंतालीस डिग्री है और बी के जगह में कितना है आपके पास पंद्रह डिग्री। तो यहाँ फिर देखिए ए के जगह में कितना है आपके पास पैंतालीस डिग्री और बी के जगह में कितना है पंद्रह डिग्री। तो cos A cos B minus sine A sine B, तो फॉर्मूला डायरेक्ट क्या हो जाता है एल एच एस ये वाले फॉर्मूला। तो क्या लगा देंगे कोस ए माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, तो यहाँ पे पंद्रह प्लस पैंतालीस equal to cos sixty degree, और आपको पता है कोस सिक्सटी डिग्री का मान कितना होता है वन बाई टू होता है। तो गाइज इस तरह से इस क्वेश्चन को बनाना है। अब एक क्वेश्चन है जो मैं आप लोगों के लिए छोड़ देता हूँ, देखता हूँ कि आप लोगों में कितने लोगों को आता है इस चैप्टर से क्वेश्चन को बनाना, और अगर आपको आता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे ज़रूर कमेंट करें कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या।